नमस्कार, मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज दिल्ली में बारिश हो रही है तो मैंने सोचा कुछ पकौड़े खाए जाए, लेकिन अगर मैं घर में पकौड़े तल लूं तो लोगों का क्या होगा? आप जानते हैं इस वक्त देश में क्या रोजगार बाकी है? पकौड़े तलने का। हाँ, एक और रोजगार कुछ लोगों को मिला हुआ है, वो है आपका ध्यान असली मुद्दों से भटकाने का। किन मुद्दों से भटकाने का? जो अभी-अभी डेटा हमारे सामने आया है, देश में फैक्ट्रियों का उत्पादन गिर रहा है लेकिन आपका खर्चा बढ़ रहा है, महंगाई दर बढ़ रही है, यानी कि आमदनी अठन्नी हो रही है, खर्चा रुपया हो रहा है। इससे ध्यान भटकाने के लिए ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप पर कुछ लोग आपको कभी 370, कभी ट्रिपल तलाक, तो अभी नागरिकता कानून पर भड़काने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम भटकने नहीं देंगे। Economy का हिसाब किताब लगाते रहेंगे, जिस तरह इस एपिसोड में भी करेंगे। किसी भी देश में जब हम विकास की बात करते हैं, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है लोगों को पौष्टिक खाना मिले, हाँ साथ में बिस्किट पकौड़े भी मिले, लेकिन ज़्यादातर पौष्टिक खाना और ज़्यादा पौष्टिक खाना मिले। साथ में सिर्फ खाना नहीं, क्या-क्या चाहिए? जैसे लोग दंत मंजन से टूथपेस्ट, टूथब्रश पर पहुंच जाए, जो पैदल चल रहे थे वो पैदल से बाइक पर जाए, बाइक से गाड़ी पर जाए और पब्लिक ट्रांसपोर्ट बढ़े, डॉक्टर वगैरह का एक्सेस बढ़ जाए, यानी कि चिकित्सा की सुविधा ज़्यादा मिल जाए, पढ़ाई लिखाई के चांस बढ़ जाए, फ्रिज, टीवी ये सब घर में आ जाए, जहाँ जहाँ पे कच्चे घर है वहाँ पर ईंट सीमेंट का घर बन जाए, तो इसी को विकास कहा जाता है। लेकिन इन चीज़ों के लिए ज़रूरी क्या है? इन चीज़ों के लिए ज़रूरी है फैक्ट्रियाँ। फैक्ट्रियों में उत्पादन की ज़रूरत है। फैक्ट्रियों में क्या ज़रूरत है? फैक्ट्री में ज़रूरत है मशीन और बिजली। मशीन किससे बनता है? लोहे से बनता है। और बिजली के लिए क्या चाहिए? कोयले की ज़रूरत है। लोहा और कोयला कहाँ से आता है? खदानों से आता है। तो इसलिए सरकार हर महीने नापती है कि विकास कितना हो रहा है इन तीन चीज़ों में, फैक्ट्रियों में, खदानों में और बिजली की उत्पादन में। तीनों को मिलाकर कहा जाता है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, यानी कि कारखानों, खदानों और बिजली घरों में कितना उत्पादन एक साल में बढ़ा है। अगर हमारे जैसे विकासशील देश में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लिए तक हमें कारखानों का सामान पहुंचाना हो तो कम से कम 8-10 प्रतिशत सालाना हमें ग्रोथ की ज़रूरत है, यानी कि विकास की ज़रूरत है इस इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के रेट में।
लेकिन क्या ये हुआ है? मोदी जी कहते हैं सब चंगासी, Make in India बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन अभी लेटेस्ट डेटा जो हमारे पास अक्टूबर का आया है, क्या आप जानते हैं कितना हुआ है? क्या आठ दस प्रतिशत बढ़ा है? जी नहीं, घटा है। पिछले साल अगर औसत स्तर कारखानों के उत्पादन का हजार था तो वो घटकर नौ सौ बासठ हो गया है। हर चीज में ये गिरा है। अगर मैं सिर्फ खदानों का देखूं तो खदानों का स्तर लगभग आठ प्रतिशत गिर गया है। अगर मैं देखूं कि बिजली का उत्पादन कितना घटा है, वो बारह प्रतिशत गिरा है। कारखानों का प्रोडक्शन जो है वो दो परसेंट गिर गया है। इसको आप ब्रेकअप कर लेते हैं। गाड़ियों का उत्पादन अट्ठाईस प्रतिशत, यानी कि पिछले साल अगर सौ गाड़ियां बन रही थी तो इस साल बहत्तर गाड़ियां। कंप्यूटर में उससे भी ज्यादा इकतीस परसेंट गिर गया है। अगर हम देखें कि मशीन का उत्पादन कितना बढ़ा है, क्योंकि मशीन का उत्पादन क्या बताता है हमें कि ज्यादा निवेश हो रहा है, ज्यादा और भी चीजें बनाई जाएंगी, लेकिन मशीनों का उत्पादन अट्ठारह प्रतिशत गिर गया है। रबर और प्लास्टिक के सामान का उत्पादन पंद्रह परसेंट गिर गया है। कागज और पेपर प्रोडक्ट जिसको कहते हैं, जैसे कि आप चाय पीते हैं, पेपर के कप में पीते हैं, वो भी पंद्रह परसेंट गिर गया है। कपड़ा, मैं यहाँ पे टेक्सटाइल की बात कर रहा हूँ, सात परसेंट गिर गया है। फिनिश्ड कपड़ा, जैसे कि आप जिसको अपैरल कहा जाता है, जैसे शर्ट, पैंट, साड़ी वगैरह हुआ, वो ढाई परसेंट गिर गया है। लेदर का सामान छः परसेंट गिरा है। खाने की चीज़ें जो प्रोसेस चीज़ें होती है, जैसे आप जानते हैं घी है, मक्खन है, बिस्किट है वगैरह, वो दो परसेंट गिर गया है। यानी कि हर एक चीज़ में उत्पादन लगातार गिर रहा है। क्यों गिर रहा है? क्योंकि लोगों के पास पैसे नहीं है, वो खरीद नहीं रहे हैं। और जब लोग खरीदते नहीं है क्या होता है, जो फैक्ट्री के मालिक है वो कहते हैं इतना मशीन चलाकर होगा क्या, ये तो बिकेगा नहीं। तो मशीन अगर दस घंटे चलाया जा रहा है, दस मशीन, अब सात मशीन आठ घंटे चलाया जाएगा। ऐसे अगर होगा तो क्या होगा, मजदूरों की भी जरूरत नहीं है, मजदूरों की छटाई होगी, मैनेजर बाबू की भी छटाई हो जाएगी। साथ में जो लोग फैक्ट्री से दुकान तक माल ले जाते हैं ट्रक पे, उनका काम कम हो जाएगा। दुकानों में लोग नहीं आ रहे हैं तो दुकानों में भी लोगों की छटाई होगी, यानी कि नौकरियां जाएंगी, आमदनी कम होगा। तो इस वक्त में आप देखिए, जब लोगों की नौकरी जा रही है, आमदनी कम हो रही है, खर्चा करने का उनका जो कैपेसिटी है वो कम हो रहा है, उसी वक्त महंगाई दर बढ़ रही है। महंगाई दर बढ़कर साढ़े पांच परसेंट पर पहुंच गई है, जो कि तीन साल में सबसे ज्यादा है। और ये तो टोटल महंगाई की बात कर रहा हूं मैं, सब चीजों को मिला के। अगर आप शहरों में हैं तो आप देखिए खाने पीने की चीजों पर आपका खर्चा दस प्रतिशत बढ़ गया है पिछले साल की तुलना में। यानी कि अगर आप पिछले साल इसी महीने दस हजार रुपए खर्चा कर रहे थे खाने पीने की चीजों पर, इस साल आपको ग्यारह हजार रुपए करना पड़ रहा है। अगर आप सिर्फ सब्जियों का देखें तो सब्जियों पर खर्चा 36% बढ़ गया है, यानी कि पिछले साल अगर आपने तीन हजार रुपए खर्चा किया था एक महीने में सब्जियों पर, इस साल वो चार हजार से ज्यादा है। दालों पर 14% रेट बढ़ गया है। दूध, मक्खन, घी साढ़े तीन परसेंट बढ़ गया है। जैसे मैंने कहा, टूथपेस्ट, साबुन, तेल वगैरह जो लोगों के विकास हो तो लोगों तक पहुंचना चाहिए, इनका दाम कितना बढ़ गया है? लगभग 6% बढ़ गया है। स्कूल की फीस, कॉलेज की फीस औसतन 5% बढ़ गया है। मेडिकल का खर्चा, दवाइयों पर खर्चा साढ़े पाँच परसेंट बढ़ गया है। तो मैं क्या कह रहा था, जैसे उत्पादन घट रहा है, लोगों की आमदनी कम हो रही है, लेकिन साथ में महंगाई दर बढ़ रहा है, यानी कि खर्चा बढ़ रहा है, यानी कि आमदनी अठन्नी, खर्चा रुपया। लेकिन सरकार और जो लोग सत्ता में हैं वो इन चीजों से आपका ध्यान तो भटकाना चाहती है, इसलिए कभी 370 तो कभी कश्मीर, कभी पाकिस्तान, कभी ट्रिपल तलाक और अब नागरिकता कानून। लेकिन आप इन अपना ध्यान इन चीजों से, इन असली मुद्दों से भटकने मत दीजिए, क्योंकि अगर आप भटकने देंगे तो देश भी भटक जाएगा।